अंदर गुस्ताकी नहीं बरदाश्ट कर सकते हैं थाने में हमको रोक दिया गया कितना घटिया खेल ये मीडिया खेलती है असलाम अरेकुम ओर फीलहार मैं है वापस आया खाने खाने के लिए तो मुझे एक वीडियो सामने आई इंतिया जली साहब का इंतिया जली साथ केसें फिल्यों पनागरे किस तरी किन भूदी मीडिया घुलीा तो पाहले आई आइआए आए आप लिडियो को प्र विडियो द एक बहुत ही भव्यर रैली पूरे महराश्या के गारियां औरंगाबाज से होते हुए मंबई की तरफ गए बहुत ही शांतीपूर्ण तरीखे से गई बहुत ही पीसफुल तरीखे से गई कहीं कोई हुलडबाजी नहीं कहीं कोई नारेबाजी नहीं तिरंगा लहराते हुए ये रैली औरंगाबाद से मुंबई की तरफ जब गई तो सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया देखता रहा इतनी बड़ी रैली कैसे और्गनाइज की गई कोई हंगामा नहीं कोई भड़काओ भाशन वहां पर नहीं हुआ मुंबई पहुँचे थाने में हमको रोक दिया गया थाने के अंदर हमको बताया गया कि अपने अपने घर की तरफ चले गए और उसके बाद खेल शुरू हुआ मीडिया का अब मीडिया के इस तरीखे से काम करता है आपको बहुत ज़्यादा बतानी की जरूरत नहीं है आप भी हर रोज देखते हैं सुनते आ रहे हैं लेकिन इस पर्टिकुलर हमारी जो रैली के तालुक से जो रिपोर्टिंग की गई है मुझे बताना बहुत जलूरी समझता हूँ और आप भी समझ जाएगा कि कितना घटिया खेल ये मीडिया खेलती है सिर्फ अपने निउस को सेंसेशनलाइज करने के लिए लोगों को अपने तरफ आकरशित करने के लिए और जूट का कैसा सहारा लिया जाता है अब मैं उधारन आपको देता हूँ रिपबलिक हिंदी चैनल का जी हाँ रिपबलिक हिंदी चैनल इन्होंने रात में अपने प्राइम टाइम के अंदर एक बड़ी भड़काओ निउस से शुरुआत की कि इतनी बड़ी रैली निकली है करके और उनका एंकर भागते हुए आया अंदर और आते ही बताया कि कैसी लाठी चार्च किया गया था करके अब जब वो विजूल्स मैंने रिपबलिक टीवी के ओपर देखा तो मैं फुक्त हैरान हो गया कि इस रैली के अंदर तो महिलाएं थी नहीं इस रैली के अंदर हमारे साउंड सिस्टम के लिए एक छोटा सा माइक रखा गया था तो इतने बड़े बड़े स्पीकर्स कहां से आ गए महिला वहां पर खड़ी हुई है और साथ ही साथ फिर हमारी नजर गई एक बोर्ड के उपर जो बता रहा था कि दिल्ली कुछ 165 किलो मीटर है हमने कहा हम तो मुंबई के अंदर है ये बोर्ड तो दिल्ली के खरीब का बता रहा है ये लाटी चार्स तो हमारा है ही नहीं ऐसा सेट अप हमारा था ही नहीं लेकिन वो रिपब्लिक हिंदी चैनल ने बहुँ भी उसको शुरुआत के अंदर ही चलाया और वो जो रिपोर्टर थे बड़े जोश के अंदर बता रहे थे कि कैसा लाटियों से पूना गया है करके अब आप पहले रिपब्लिक टीवी का वो वीडियो आप देख लीजेगा कि जहांपर महिलाएं दिख रही है जहांपर वो बोर्ड नजर आ रहा है जिसके उपर दिल्ली कितने किलोमीटर है वो दिखा रहा है करके बड़े-बड़े साउंड सिस्टम दिखा रहे है तो वो रिपब्लिक टीवी ने ये बताया कि ये लाटी चार्ज ये हमारी तिरंगा रैली के बाद पूलीस ने कैसे लाटियों से भूना है करके ये बताया बड़े खुश हो रहे थे दिखा के कि देखे कैसा वहां पर इतने सारे लोग जमा हो गए और पॉलिस ने अपने डंडो का इस्तमाल किया बड़े खुश हो रहे थे क्योंकि पत्रकारिता नहीं कर रहे थे दलाली कर रहे थे अब आप ये वीजियोल देख लीजेगा उसके बाद मैं आपको अपना वीजियोल बताता हूँ अब हम आपको दिखाएंगे हमारी रैली का दुरुश है हमारी रैली जिस तरीखे से आई वहाँ पे जिस ग्राउंड के अंदर खड़े हुए थे और वहाँ पर जब सब लोग चले गए थे कुछ लड़के थे जो थोड़ा भो थंगामा कर रहे थे पुलीस वालों ने मारे नहीं डंडे लेकिन लोगों को वहाँ से भगाया और बहुत कम लोग बचे हुए थे जब पुलीस वहाँ से भगा रही थी अब ये हकीकत जो हमारा वहाँ पे मुलुन नाके के पास का विजुल है ये विजुल आप देख लीजेगा और उसको कंपैर कर लीजेगा जो विजुल रिपब्लिक टीवी चैनल और दूसरे चैनल उनों भी खूट चलाया ये कहते हुए कि कैसे लाटियों से भूना गया कुछ यूट्यूब चैनल वाले भी कुछ कम नहीं है पैसा दो तो कुछ भी कर देते हैं तो उन्होंने भी बड़ा जम कर कि कैसे लाटियां बरसाई गई ए आइम आइम की बड़ी रैली के उसमें तो अब आप ये विजुल देख लीजेगा ये विजुल देख लीजेगा और आप समझ जाईएगा कि मीडिया आज के इस दोर के अंदर किस तरीखे से काम कर रहा है और मैं सिर्फ रिपबलिक टीवी की बात नहीं कर रहा हूँ जी नियूस वाले ने किसी एक कहां कि किसी की तखरीर को हमारे विजुल के अंदर बताया कि हमारा हमारी रैली के अंदर इस तरह की तखरीरें की गई है करके बड़े अच्छे तरीखे से उन्होंने भी चलाया किसने एडिट किया किसने उसको ट्विटर के ओपर डाला ये इसकी जिम्मेदारी हमने उनको ओपन चैलेंज किया कि मजलिस के AIMIM के या वहां की रैली के अंदर जो हमारी रैली नहीं थी सभी मुसल्मान वहां पर इखटा हुए थे अपनी नाराजगी जटाने के लिए और ये बताने के लिए कि हम हर चीज बरदाश कर सकते हैं अपने हुजूर की शान के अंदर गुस्ताखी नहीं बरदाश कर सकते हैं तो हम मुक्य मंतरी को सम्विधान की यार दिलाने के लिए वहां पर आई थे तो हमने यूजी नियूस को भी बताया कि आप ये क्यों चला रहे हैं तो उन्होंने कहा कि नहीं हमको किसी ने भेजा आपके किसी पार्टी के बंदे ने इसको ट्वीट किया तो हमने उठा लिए है करके पत्रकारिता ऐसी नहीं होती है सहाब 24 साल हमने भी पत्रकारिता की है तो हमें भी मालूम है कि पत्रकारिता करने के तरीखे क्या होते है लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कुछ पत्रकार पत्रकारिता नहीं कर रहे है दलाली कर रहे है इसलिए अगर यही सब करना है तो पत्रकारिता का एक नोबल प्रोफेशन है बहुत अच्छा प् आप सभी ने सुना इम्तिया जली सा बता रहें हमने पत्रकार चीए किया है लेकिन इनकी तरह नहीं और आप लोग जानते हैं कि जो पत्रकार हैं बहुत क्यम ऐसे पत्रकार हैं जो कि सही न्यूज देते हैं लेकिन जो है कुछ गोधी मीडिया हैं जो अफवाय पहिलाती हैं जो कि पुर्म गोदी मीडिया को इंतिया जली साथ ने रिपलाई किया और आप लोग बतानों आप सभी लोग जानते हैं पिछली मेहने ते इस तारिक जो है एक रैली निकली थी मुंबई के लिए और उस रैली में दोस्तों हजारों की गाडियां और लाकों की ताला में दोस इस पत्तर करते हैं नहीं करना चाहिए तो फिलाल आज वीडियों यहीं पर अनले करते हैं अगर आपको वीडियों पसंद आए तो लाइक करना से अगली वीडियों अब तक के लिए अल्लाहाफिस